जय जगन्नाथ, मैं शिवानी चक्रवर्ती अपने channel BONG KALING FOOD TALES में आप सबका स्वागत करते हैं।
मैं आशंका चक्रवर्ती।
आज के हमारे वीडियो में हम आपको जगन्नाथ मंदिर में मिलने वाले निर्माल्य महाप्रसाद के बारे में थोड़ी सी जानकारी देंगे कि वो बनता कैसे है और उसका महात्म्य क्या है। निर्माल्य तो आप सब जानते हैं, जो भी जगन्नाथ धाम में आते हैं उनको ये लाल पोटली में निर्माल्य मिल जाता है। उड़ीसा के हर घर में निर्माल्य होगा क्योंकि कोई भी शुभ कार्य निर्माल्य के बिना अधूरा है। जगन्नाथ मंदिर में अगर पहले की बात हम बात करें, कुछ साल पहले की हम बात करें तो वहाँ पर निर्माल्य का मतलब बहुत सारी सामग्रियाँ होती थी, जैसे सीरी कपड़ा, साड़ी सिरिपा, गौरी सौरी बेतो। गौरी सौरी बेतो उसको कहते हैं जगन्नाथ मंदिर में जब आप एंटर करेंगे तो वहाँ पर पंडा लोग दो छड़ी लेकर हर किसी के सर के ऊपर मारते रहते हैं, उसको कहते हैं गौरी सौरी बेतो, उसको भी निर्माल्य कहा जाता है। और जगन्नाथ जी के ऊपर जो पुष्प चढ़ाए जाते हैं, जगन्नाथ जी से उतरने के बाद वो भी निर्माल्य बन जाता है, उसको भी निर्माल्य कहा जाता है। और जगन्नाथ जी का पका हुआ प्रसाद और सूखा अन्न, ये दोनों को ही निर्माल्य कहा जाता है। पका हुआ प्रसाद को तो महाप्रसाद बोला जाता है, लेकिन निर्माल्य भी बोला जाता है। और उसके साथ जगन्नाथ पट्टी को भी महाप्रसाद कहा जाता है। अगर इन सारी सामग्रियों को आपको एक साथ मिलता है तो उसको सप्त महाप्रसाद कहा जाता है। अभी तो बहुत सारी चीज़ें मिलती नहीं हैं, लेकिन श्री कपड़ा, जगन्नाथ पट्टी, गौरी शौरी बेतो ये आपको मिल जाएंगी। लेकिन ज़्यादातर अभी जो निर्माल्य कहा जाता है वो सूखा अन्न प्रसाद को निर्माल्य कहा जाता है। लेकिन ये बनता कैसे है? बहुत सारे लोग जानते हैं कि जो अन्न मंदिर में बच जाता है उसको सुखा देते हैं, लेकिन ये अर्ध सत्य है। निर्माल्य बनने की प्रक्रिया जो है वो दूसरी है, दूसरी प्रक्रिया से निर्माल्य बनाया जाता है। ऐसा नहीं है कि जो बचा हुआ अन्न है उसको फेंक दिया जाता है, उसको तो बहुत सारे लोग अबड़ा पखाल बनाने के लिए ले जाते हैं और उसको भी सुखा के निर्माल्य बन जाता है। लेकिन निर्माल्य बनाने के लिए जगन्नाथ मंदिर में अलग से एक प्रोसेस होता है। सबसे पहले ये जो निर्माल्य महाप्रसाद है उसको बेचने के लिए नीलामी ली जाती है, अर्थात ऑक्शन होता है, जिसको कहा जाता है निर्माल्य महाल। और जो लोग महाल में उसको लिए होंगे नीलाम, वो ही इस महाप्रसाद को बेच सकते हैं। और जो छोटे बड़े दुकानों में ये मिलता है, ये उन्हीं के पास से लाकर बेचते हैं। निर्माल्य बनाने के लिए जगन्नाथ मंदिर में एक स्वतंत्र सुआर सेवायत होते हैं। सुआर सेवायत वो सेवायत हैं जो भगवान जी के लिए प्रसाद बनाते हैं। तो वो सेवायत जगन्नाथ मंदिर के पाकशाला में, जो जगन्नाथ जी का पाकशाला है, वहाँ पर एक निर्दिष्ट जो चूल्हा होता है जो सिर्फ निर्माल्य बनाने के लिए है, वहाँ पर ये बनाते हैं। और निर्माल्य बनाने के लिए दो तरह की मिट्टी की हांडी, जिसको कि कुड़ुआ कहा जाता है, दो तरीके की कुड़ुआ की ज़रूरत होती है, एक होता है मोठो कुड़ुआ, दूसरा होता है बाई हंडी। मोठो कुड़ुआ में निर्माल्य बनाया जाता है, अर्थात जो पकता है चावल वो मोठो कुड़ुआ में पकता है। यहाँ पर चावल को आधा ही पकाया जाता है, अर्थात निर्माल्य के लिए जो चावल पकाए जाते हैं वो आधा पकाया जाता है, आधा पका हुआ अन्न होता है। और आधा पकने के बाद उसमें से जो स्टार्च होता है उसको निकाल दिया जाता है, उसके बाद उसको बाई हांडी में ट्रांसफ़र किया जाता है। बाई हांडी वो हांडी है जो माँ कर्माबाई की खिचड़ी उसमें अर्पण की जाती है, जो माँ कर्माबाई को समर्पित हांडी है उसको बाई हांडी कहा जाता है। और वो जगन्नाथ मंदिर में जितने सारे मिट्टी के बर्तन होते हैं उसमें सबसे बड़ा हांडी होता है बाई हांडी। तो मोठो कुड़ुआ में अन्न पकाने के बाद, अन्न को आधा पकाने के बाद उसको बाई हांडी में ट्रांसफ़र किया जाता है और वो दूसरे भोगों के साथ जगन्नाथ जी के पास नैवेद्य होने के लिए जाता है। आधा पका हुआ चावल है लेकिन फिर भी जगन्नाथ जी के पास उसको भोग लगाया जाता है और भोग लगाने के बाद उसको जगन्नाथ मंदिर के दक्षिण में स्थित निर्माल्य खड़ा में लेके जाया जाता है। निर्माल्य खड़ा में उसको सुखाने के लिए लेके जाया जाता है और वहाँ पर अच्छी तरीके से सूखने के बाद वापस से उसको उस बाई हांडी में भरकर जो भी अधिकृत दुकानदार हैं, अर्थात निर्माल्य महाल में जिन्होंने नीलामी ली हुई थी, उनके पास इस सूखे निर्माल्य को पहुंचा दिया जाता है। और उसके बाद जो अधिकृत दुकानदार हैं वो उसको छोटी-छोटी पोटली में, जिसका रंग मुख्यतः लाल, गुलाबी या फिर पीला होता है, इस तरीके से छोटे-छोटे पोटली में उसको बांधकर बेचते हैं। और जो अधिकृत दुकानदार है वो जगन्नाथ मंदिर का जो सिंह द्वार है उसके उत्तर में उनका दुकान होता है, वहाँ पर वो उसको बेचते हैं जो अधिकृत दुकानदार होते हैं। वैसे तो पूरे बड़ो दांडों में ये आपको मिल जाएगा, लेकिन जो भी दूसरे दुकानदार उसको बेचते हैं वो अधिकृत दुकानदार से लाकर ही उसको बेचते हैं। और इसी तरीके से जगन्नाथ जी के पाकशाला से निर्माल्य बनकर हम और आपके घर तक वो पहुंच जाता है ये महार्घ्य। तो ये थी छोटी सी जानकारी के निर्माल्य कैसे बनता है। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो आज के लिए इतना ही, रहते हैं। जय जगन्नाथ, जय माँ काली।